स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Realme X Lite
या फिर किसी भी Realme फोन पर कैसे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, चाहे वो स्क्रीनशॉट हो या फिर लॉन्ग स्क्रीनशॉट हो, कैसे आप ले सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल्स में बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करके bell icon को भी दबा दीजिएगा, जो कि बिल्कुल भी फ्री है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए स्क्रीनशॉट लेने का आ, कम से कम यहाँ पे दो तीन तरीका होता है, लेकिन जो बहुत ही कॉमन है वो हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो स्क्रीनशॉट लेने के लिए देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे मैनुअली आप ले सकते हैं। एक तो यहाँ पे हार्डवेयर आपका वॉल्यूम, आपका यहाँ पे वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन दोनों दबा के आप ले सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपके मोबाइल में हो सकता है कि वॉल्यूम का बटन यहीं पे हो या फिर यहीं पे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन को एक साथ प्रेस करना है, होल्ड करना है। तो होल्ड करने के बाद में आप यहाँ पे देख सकते हो आपका स्क्रीनशॉट बन चुका है, ठीक है। तो हो सकता है कि इसका आपका यहाँ पे वॉल्यूम डाउन बटन यहाँ पे हो और यहाँ पे पावर बटन हो, तो यहाँ पे एक साथ दबाना है, हो जाएगा, ठीक है। कहीं पर भी हो वॉल्यूम डाउन बटन, कोई फर्क नहीं पड़ता। सिंपली आपको दोनों बटन एक साथ दबाना है, दबाने के बाद में आपका स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाएगा। दोस्तों अभी देखिए, अभी हमें यहाँ पे एक मोबाइल में एक ऑप्शन दिया जाता है जो कि हम टच से हम टच से ही जो है यहाँ पे हम स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले तो आपको कुछ सेटिंग्स करना होता है। सबसे पहले आपको जाना होता है आपको अपना मोबाइल का सेटिंग्स पे, और यहाँ पे आपको ढूंढना होता है कन्वीनियंट एट। यहाँ पे कन्वीनियंट एट के ऊपर क्लिक करना है और जेस्टर मोशन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। तो, तो जेस्टर मोशन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पे देख सकते हैं थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट, इसे आपको एनेबल कर देना है, ठीक है। इसे आपको यहाँ पे एनेबल कर देना है। ये एनेबल करते ही आप यहाँ पे ये तीन जो फिंगर है आपका, इसे आपको स्वाइप डाउन करना है, तो आपका स्क्रीनशॉट ले चुके हैं। दोस्तों यदि आपका थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट का ऑप्शन आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो सिंपली आप अपने मोबाइल का सेटिंग्स पे चले जाइए और ऊपर सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पे आप simply S C R W N screenshot आप सर्च कीजिएगा। सर्च करने के बाद में सिंपली आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। कहाँ जाना है आपको, आप देख सकते हैं कन्वीनियंट एट पे जाना है, जेस्टर एंड मोशन पे जाना है। वहां पे जाते ही आप जो है स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर डायरेक्ट आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, आपका थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट आपको मिल जाएगा, आप एनेबल कर सकते, ठीक है। तो दोस्तों ये तो रहा आपका शॉर्ट स्क्रीनशॉट, ठीक है। सिर्फ मोबाइल का आ, आपका जो होम स्क्रीन या फिर कह लीजिए मोबाइल का एक शॉर्ट स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। यहाँ पे हम बात करते हैं कि अभी लॉन्ग स्क्रीनशॉट आप कैसे ले सकते हैं। लॉन्ग स्क्रीनशॉट के लिए आप सबसे पहले तो हम वेब में कहीं पे भी एक चले जाते हैं। यहाँ पे मैंने कैलकुलेटर सर्च किया और जैसे मैंने यहाँ पे कैलकुलेटर सर्च किया तो सर्च करने के बाद में यहाँ पे देखिए आप चाहो तो यहाँ पे आप पावर बटन या फिर यहाँ पे वॉल्यूम डाउन बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। ये करने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पे एक मिलेगा लॉन्ग स्क्रीनशॉट, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिएगा।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में दोस्तों अभी यहाँ पे क्या करना है, आपको कहाँ तक आपको स्क्रीनशॉट लेना है वो आपको यहाँ पे स्वाइप अप करना है, ठीक है। कहाँ तक आपको स्क्रीनशॉट लेना है, सपोज कि पकड़ लीजिए मुझे यहाँ, लेकिन धीरे धीरे करना है, या आपको बहुत ही जल्दी नहीं करना है, एकदम स्लोली आपको करना है। तो मुझे यहीं तक चाहिए, तो सिंपली यहाँ तक करने के बाद में डन पे क्लिक कीजिएगा। तो ये डन करने के बाद में आपका स्क्रीनशॉट जनरेट हो रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट बन चुका है और स्क्रीनशॉट भी काफी बढ़िया स्क्रीनशॉट आया है, आप देख सकते हैं एकदम क्वालिटी भी बहुत ही बढ़िया है। तो ये रहा दोस्तों आपका लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेने का। यदि दोस्तों आपके मोबाइल पर लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेने का आ, आपके पास यहाँ पे ऑप्शन दिखाई नहीं देता है तो सिंपली आप प्ले स्टोर में जा सकते हैं और प्ले स्टोर में जाने के बाद में यहाँ पे आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट लॉन्ग स्क्रीनशॉट आप सर्च कीजिएगा। यहाँ पे बहुत सारा एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा, क्योंकि हर मोबाइल में, रियलमी मोबाइल में आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट का फैसिलिटी नहीं दिया गया है, तो इसलिए आप यहाँ पे कोई भी एक एप्लीकेशन डाउनलोड करके लॉन्ग स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये था कंप्लीट प्रोसेस, कैसे आप जो है लॉन्ग स्क्रीनशॉट या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अपने किसी भी रियलमी फोन पर। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.